संकल्प लड़ने का और उसके लिए संयम। अब हमें भारतीय जीवन पद्धति की तरफ अधिक आग्रह रखना चाहिए।
लेकिन यहाँ तो पार्टियों के जरिए ना संकल्प दिख रहा है ना संयम दिख रहा है। अतीकुर रहमान, जुबानी ज्ञान से निदान मिलेगा?
जी जी प्रीति जी, बड़े दुख की बात है। देखिए कि हमारे जिम्मेदार लोग जो हम लोगों को जिनको रास्ता दिखाना चाहिए पार्लियामेंट में सेशन भी और प्रधानमंत्री ने इसीलिए कैरी ऑन किया था कि हम अपनी जिम्मेदारी से चूकना नहीं चाहते हैं। तो क्या यही जिम्मेदारी है इन लोगों की कि ये पार्टी करते चले जा रहे हैं? खैर, ये जैसा कि सुधांशु जी ने भी कहा कि ये आरोप और प्रत्यारोप का नहीं है, हम लोगों को कुछ सबक लेना चाहिए इन चीज़ों से, आगे आने दिनों में और सावधानी बरतना चाहिए। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज और प्रीति जी मैंने जो नोट की है, मैं क्योंकि एक्सपर्ट नहीं हूं, डॉक्टर साहब आपके पास बैठे हुए हैं, ज्यादा इसके ऊपर रोशनी डालना चाहेंगे।
अतीकुर जी, अभी आपने कहा कि सबक लेना चाहिए, आपने सबक लिया, किसी को अपील की आपने,
जी जी जी, मैं हर चैनल पे अपील कर रहा हूं अपने लोगों से, हमारी मस्जिद के अंदर।
या सिर्फ ये आपके लिए जुबानी ज्ञान ही है?
नहीं, गलतियां हमने की हैं प्रीति जी, मैं गलतियों से कभी भी पीछे नहीं हटता हूं। मैं मानता हूं कि गलतियां की हैं, इंसान गलतियों का पुतला होता है, लेकिन उससे सबक लेके जो आगे बढ़ जाए वो काबिलियत की बात है, वो तारीफ की बात है। और सरकार को इन चीजों की तारीफ करनी चाहिए, सरकार को इस चीज को सामने लाना चाहिए।
नहीं नहीं अतीकुर जी, अतीकुर जी आप कह रहे हैं कि मैं सबक ले रहा हूं, आप जैसे ही तो वो लोग हैं जो शाहीन बाग के प्रदर्शन का सपोर्ट कर रहे हैं, वहां पर घंटाघर के प्रोटेस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं लखनऊ में जो हो रहा है, फिर आप ये कह रहे हैं कि हम सबक ले रहे हैं, ये आपका भी तो जुबानी ज्ञान ही लग रहा है सिर्फ।
अब हमारे रिप्रेजेंटेटिव भी ऐसी हरकतें कर रहे हैं। खैर जी, मैंने अभी तक के तीन डिबेट्स प्रीति जी आपके साथ किए और मैंने कहा कि हम उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और जब टीवी चैनल्स के ऊपर जो हॉट टॉपिक बन जाता है वो प्रधानमंत्री के भाषण का टॉपिक क्यों नहीं बना? एक अल्फाज उन्होंने नहीं कहा इन प्रोटेस्ट के बारे में, एक अल्फाज ऐसा नहीं कहा जिससे कि उनके प्रति कोई सहानुभूति बरतते या उनको वार्निंग देते।
यही। हम्म
आखिरकार प्रधानमंत्री की वो प्रजा है, प्रधानमंत्री का अपना एक स्टेचर है सोसाइटी के अंदर, वो हमको वार्न कर सकते थे, हमको डरा सकते थे, धमका सकते थे, समझा सकते थे, प्यार की बोली बोल सकते थे, एक अल्फाज नहीं कहा।
हम्म।
प्रीति जी आप इतने एफर्ट्स ले रही हैं, तमाम चैनल वाले जब इतने फिक्रमंद है शाहीन बाग को लेकर, तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं है?
अजय आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक, अभी भी अतीकुर रहमान को ये उम्मीद है कि प्रधानमंत्री कुछ ऐसा बोलते जहां पर शाहीन बाग के लोगों को ऐसा लगता कि अब तो भाई हमारी आवाज सुनी जा रही है। मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आवाज दबाई कहां जा रही है।
देखिए प्रीति जी, कहीं आवाज़ आवाज़ दबाई नहीं जा रही है, ठीक है ना, लेकिन ज़बरदस्ती ढोल पीटने की आदत है, बैठे हुए हैं, खुद को खतरे में डाल रहे हैं, बाकी अपने कारण दूसरे को भी खतरे में डाल रहे हैं। अतीकुर रहमान साहब यहाँ आपके पास बैठे हुए हैं, घर में बैठे हुए हैं, क्यों घर में बैठे हुए हैं? शाहीन बाग में ही बैठ के डिबेट कर लेते या घंटा घर में ही बैठ के जाके उन लोगों के साथ डिबेट कर लेते, लेकिन वो तो नहीं जा रहे हैं, उनको कोरोना का डर है। लेकिन उन मासूमों का क्या जो बैठे हुए हैं?
और उनका क्या, दो दो व्यक्ति वहां पे कोरोना के संदिग्ध पाए गए हैं, उनकी जांच गई हुई है। कल को अगर वो पॉजिटिव निकल गए तो शाहीन बाग में जितना कोरोना फैलेगा और उससे पूरी दिल्ली में फैलेगा, उससे पूरे देश में फैलेगा, उसकी जिम्मेदारी लेंगे।
अरे अपने एमपीज की पार्टी रोक लीजिए। अरे अजय आलोक अपनी एमपीज की पार्टी रोक लीजिए जरा।
एक मिनट, बीच में मत बोलिए ना, हम लोगों ने बीच में नहीं बोला था, हम लोगों ने एक मिनट, पार्टी भी कोई, एक मिनट, पार्टी भी, पार्टी भी कोई, पार्टी भी कोई, एक मिनट, एक मिनट, पार्टी भी कोई अच्छी चीज नहीं थी।
ताज, ताज की पार्टी रोक के बताइए, बाद में शाहीन बाग पे कोई वक्तव्य देना। शर्म आनी चाहिए आपको, शर्म आनी चाहिए। आपकी बरादरी के लोग हैं वो, आपकी बरादरी के लोग हैं जिन्होंने कम से कम 500 से ज्यादा लोगों को इन्फेक्शन कर दिया।
तो ये बात सबसे पहले एक काम कीजिए ना अतीक, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, एक मिनट, अरे एक मिनट, बीच में मत बोलिए।
शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
देखिए प्रीति जी, ऐसे फिर ऐसे मेरी बात नहीं सुनेंगे,
पहले माफी मांगिए आप,
बोलने दीजिए
इनकी बात नहीं, इनकी
पहले माफी
अतीकुर
बात
मांगिए आप
रहमान जी।
नहीं समझ में आएगी।
प्रीति जी, पहले माफी मांगे नहीं, पहले माफी मांगिए आप, पहले माफी मांगिए।
इनको, इनको बोलिए एक मिनट चुप हो जाने के लिए, इनको बोलिए चुप हो जाने के लिए, एक मिनट बोलिए चुप हो जाने इनको, इनको बोलिए एक मिनट चुप होने।
कैसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने पार्टी की, कैसे सेलिब्रेशन किया, बर्थडे पार्टी कैसे की?
अरे चुप रहिए आप, माफी मांगिए, शर्म माफी हम देश से मांगिए आप लोग। यहाँ देश कोरोना वायरस से फैला हुआ है, यहाँ पे, यहाँ पे फालतू को बैठ के बकवास कर रहे हैं।
हाँ, देश से मांगे। आप लोग गुलछर्रे उड़ाएं, आप लोग अय्याशियां करें
इनको एक सेकंड चुप करवाएंगे, फिर इनसे बोल दूंगा।
अतीकुर जी
ठीक है, एक
और
सुन तो लीजिए,
मिनट, एक मिनट, अरे गुलशरे गल के किसके, इनको बोलिएगा चुप रहने जरा।
जनता माफी मांगे।
मैं नहीं था वहां पे, नहीं मेरी पार्टी थी, लेकिन हाँ जरा इतना ही दर्द हो रहा है तो अकबर अहमद डम्पी साहब जो बहुजन समाज पार्टी के नेता हैं, उनके घर में ये पार्टी थी, जरा उनको फोन करके डांटिए कि माफी मांगे कि क्यों उन्होंने पार्टी ऑर्गेनाइज की थी।
अरे आपकी बरादरी को बिलोंग करते हैं वो, आपकी बरादरी है, लायबिलिटी बन गई है देश के ऊपर,
सिर्फ बीजेपी का एक एमपी वहां पहुंच गया, वसुंधरा राजे सिंधिया पहुंच गई, तो सारे के सारे आप लोग वहां चढ़ गए। अकबर अहमद डम्पी का, अकबर अहमद डम्पी की पार्टी थी, उसको ही बोल दीजिए पार्टी करना ही गलत है, पार्टी करना गलत है, नहीं करनी चाहिए थी, और करनी चाहिए थी तो किसी को आना भी नहीं चाहिए था।
लायबिलिटी है आप लोग, लायबिलिटी, पैरासाइट्स हैं इंडिया के लिए पॉलिटिशियंस, तमाम पार्टी के पॉलिटिशियंस पैरासाइट्स हैं, वायरस नहीं है, पैरासाइट्स हैं आप लोग।
करने वाला भी गलत, आने वाला भी गलत, उसी तरह शाहीन बाग होना भी गलत और वहां पे लोग का जुटना भी गलत। जो गलत है वो गलत है, वो सही नहीं हो सकता। यहां कोरोना से लड़ने का समय है, आपसे फालतू की बात बकवास करने का समय नहीं है।
तो गलती मान रहे हैं तो माफी भी मांगिए ना।
आज जब इस टीवी पैनल पर बैठे हैं तो एक सुर में सबको बोलना चाहिए कि जागरूकता, जागरूकता, जागरूकता इकलौता उपाय। एक मिनट, आपसे बहस नहीं कर रहा हूं मैं। जागरूकता इकलौता उपाय है, जो प्रधानमंत्री ने कहा है सोशल डिस्टेंसिंग वो होनी चाहिए। एक दिन का कर्फ्यू लगाया है, जनता को चाहिए उस एक दिन के कर्फ्यू को स्वतः सात दिन तक बढ़ाएं।
मैं आप सभी को यहाँ पर रोक रही हूँ, मैं यहाँ पर रोक रही हूँ। jaspinder narula गायक हमारे साथ जुड़।